प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम अपने दूसरे लेसन में इंग्लिश के कुछ वर्ड मीनिंगों को समझेंगे, उनका अर्थ समझेंगे, उनका प्रयोग देखेंगे कि वो कहाँ कहाँ प्रयोग होते हैं और ये भी सीखेंगे कि वो नाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है या एडजेक्टिव है। नाउन का मतलब संज्ञा है, वर्ब का मतलब क्रिया है, एडजेक्टिव का मतलब विशेषण है या एडवर्ब का मतलब क्रिया विशेषण है। कि वो जो शब्द है जिसका हम अर्थ समझ रहे हैं अपनी vocabulary बढ़ाने के लिए, वो किस तरह का शब्द है ये भी हम सीखेंगे ताकि हम उसका सही तरह से प्रयोग करना सीख जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये चैनल है हमारा GS BY ISHWAR SIR, इसको लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी तरह के इम्पोर्टेंट जो वीडियो हैं वो समय समय पे मिलते रहें। तो चलिए, पहला पहला शब्द है इनफ। इनफ का मतलब होता है पर्याप्त। E N O U G H, enough. Enough का मतलब है पर्याप्त। कोई भी चीज़ जितनी हमें आवश्यकता है उतनी अगर हमारे पास है तो उसे हम कहते हैं इनफ। जैसे अगर मैं कहूँ कि I have enough milk, full stop, मेरे पास पर्याप्त दूध है। I have enough milk, तो ये दूध है वो क्या है, इनफ है, पर्याप्त है। अगला है हमारे पास बिलीव। बिलीव का मतलब होता है विश्वास करना। बिलीव का मतलब क्या होता है, विश्वास करना किसी भी चीज़ पे। जैसे I believed, I believed, मैं विश्वास करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ। तो विश्वास करना, करना तो बताया हुआ है आपको कि जिस शब्द के अंत में, अधिकतर जिन शब्दों के अंत में ना है आता है वो वर्ब होती है, या जहाँ से हमें किसी काम का होना पता चले, विश्वास करना, काम कर रहा है ना, तो इसलिए ये क्या है, वर्ब है। आगे है येल्ड। येल्ड क्या होता है, Y E double L E D, yelled. ये वर्ब की दूसरी फार्म है। पहली फार्म येल होगी, Y E double L yell, दूसरी येल्ड होगी। येल का मतलब क्या होता है, चिल्लाना। तो ये भी क्या है, वर्ब की फार्म है।
और जब कोई व्यक्ति बहुत ज़ोर से बोलता है तो उसे कहते हैं येल्ड। तो जैसे हम इसी पाठ में जो छोटा आदमी होता है वह कहता है he yelled, he yelled save me, he yelled save me, मुझे बचाओ। ही येल्ड सेव मी, मुझे बचाओ। उससे आगे अगला हमारा शब्द है ब्रीचिज। तो ब्रीचिज कहते हैं घुटनों तक की पैंट। ये जो अंग्रेज़ों में नाविक होते हैं समुद्र के अंदर चलने वाले, तो जो नाविक होते हैं जैसे ये इस तरह की जो पैंट पहनते हैं उन पैंटों को कहते हैं। ये जो पैंट है, एक मिनट में आपको बताता हूँ। ये जो पैंट है देखिए, इस पैंट को ब्रीचेज कहते हैं। एस ब्रिच होती है वैसे B R I T C H breech, और ब्रीचेज होती हैं घुटनों तक की पैंटें, बहुत सारी पैंटें, एस लगा दिया, बहुवचन बना दिया। तो ये जो पैंटें होती हैं ये यहाँ तक होती है, इसके नीचे इसमें जूते पहने होते हैं, ये जूते पहन रखे हैं, ठीक है। तो चलिए अगले शब्द पे चलते हैं, या इसी का अगर आप वो देखें वाक्य, a little man wore a breech, छोटे आदमी ने एक, छोटा आदमी एक घुटनों तक की पैंट पहने हुआ था जिसे ब्रिज कहते हैं। जैसे वेल बॉटम होती है, जैसे सिंपल कैपरी होती है, उसी तरह से ब्रिज होती है। चलिए आगे देखते हैं। रिंकल, रिंकल का मतलब होता है झुर्रियाँ। रिंकल का मतलब क्या होता है? झुर्रियाँ। जैसे देखिए रिंकल का मतलब होता है झुर्रियाँ, W R I N K L A wrinkle. जैसे देखिए ये बूढ़ी औरत है, तो जब आदमी बूढ़ा हो जाता है तो उसके हाथ पे, पैरों पे, आंखों पे, माथे पे छोटी छोटी बारीक बारीक लाइनें आ जाती है चमड़ी के अंदर। क्यों? क्योंकि बॉडी के, शरीर के अंदर जो चमक होती है, शरीर के अंदर जो पानी का लेवल होता है, एनर्जी होता है, वो धीरे धीरे कम हो जाता है। और जैसे जैसे कम हो जाता है तो चमड़ी शुष्क होने शुरू हो जाती है, तो उसको कहते हैं रिंकल। क्या कहते हैं? रिंकल। तो क्या लिखेंगे? हर फेस, उसका चेहरा, was, W S was full of wrinkle, उसका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था। अगला हमारा शब्द है hamper, H A M P E R, hamper. Hamper ये क्या है? नाउन है। ये क्या है? नाउन है। नाउन क्या होता है? संज्ञा शब्द, जिसे किसी वस्तु, व्यक्ति और स्थान का पता चले। तो ये क्या है?
इसको कहते हैं, ये जैसे ये टोकरी होती है ना जिसके ऊपर ढक्कन होता है, जैसे ये टोकरी होती है जिसके ऊपर ढक्कन होता है, उस ढक्कन वाली टोकरी को कहते हैं हैम्पर। क्या कहते हैं? हैम्पर। अगला हमारा है फिस्ट। फिस्ट्स होती हैं मुट्ठियाँ। फिस्ट्स क्या होती हैं? मुट्ठियाँ। तो ये भी क्या होगा? नाउन होगा। क्या होगा? नाउन होगा। मुट्ठी, जैसे ये मुक्का है ना, बंद मुट्ठी है, इसको कहते हैं फिस्ट। आगे है ग्रीमेस्ड। आगे क्या है? ग्रीमेस्ड। ग्रीमेस्ड का अर्थ होता है मुंह बनाना। जैसे बच्चा है और जब इसे कोई चीज़ अपनी पसंद की नहीं मिलती तो ये जैसे लड़की है ये मुंह बना रही है तो इसे कहते हैं ग्रीमेस्ड। ये भी एक वर्ब है। ये क्या है? वर्ब है, आपको बताया था, जिसके अंदर कोई चीज़ काम करने का पता चल रहा, काम होने का पता, मुंह बनाना, ये भी तो काम है ना। अब आप ये सोचो ना जी ये कोई काम है, नहीं, ये काम ही है, मुंह बनाना भी काम ही होता है व्याकरण की दृष्टि से, आम ज़िंदगी में ना हो जाए। आगे है स्कोल्ड। स्कोल्ड होता है भौहें चढ़ाना। स्कोल्ड क्या होता है? भौहें चढ़ाना। जैसे अब ये लड़की है, देखिए इसने एक आंख पूरी खोल रखी है और दूसरी आंख कम खोल रखी है, और ये जो भौहें होती हैं आंख के ऊपर जो ऊपर जो बाल होते हैं उनको भौहें कहते हैं। तो चढ़ाना, बिंदी भी लगेगी यहाँ पे, चढ़ाना, तो भौहें चढ़ाना ये भी क्या है? एक वर्ब की फार्म है। क्या है? वर्ब की फार्म है। ठीक है। Scold, S C O W L E D, scold. अगला है परशूड। अगला क्या है? परशूड। परशूड का मतलब होता है होंठ सिकोड़ना। परशूड का मतलब क्या होता है? होंठ सिकोड़ना। जैसे हमारे होंठ होते हैं और होठों को अगर हम यूं करके यूं करके, और ये तो हमारे सिंपल होठ हैं, ठीक है, और इन्हीं होठों को अगर हम यूं करके और यूं करके और यूं इकट्ठे कर लें सारों को, इन्हीं होठों को अगर ऐसा कर लें तो इसे कहेंगे परशूड। क्या कहेंगे? परशूड। तो इसका अगर वाक्य देखें तो परशूड का वाक्य बनता है जैसे she pursued her lips. ये जो परशुड है ये हमेशा लिप्स के साथ ही आता है। उसने अपने होठों को सिकोड़ा, होठों को दबाया, उसको कहेंगे परशुड। अगला हमारा शब्द है crushed. C U R S H E D, C U R S H E D, इसको यहाँ लगा देते हैं cursed. C U R S H E D. Cursed का मतलब होता है अभिशापित या शापित होना। कहते हैं ना कई बार वो कुछ लोग कह देते हैं भी मेरे तो मतलब मुझे तो इस चीज़ का शाप मिला हुआ है। आपने जो पुरानी देवी देवताओं की कहानियाँ सुनी थी, अहिल्या का जिक्र सुना था कि अहिल्या को शाप मिला हुआ था कि जब तक भगवान राम के चरण उससे नहीं छुएंगे तब तक वो पत्थर की मूर्ति में बनी रहेगी। ये देखिए जैसे अश्वत्थामा महाभारत के अंदर होता है, गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र, वो भी क्या होता है, एक शापित योद्धा होता है कि बहुत ताकतवर योद्धा होता है, लेकिन उसे भी श्राप मिला हुआ होता है कि तुम्हारी मृत्यु होगी, क्योंकि वो बहुत ताकतवर योद्धा था, इतना ताकतवर योद्धा था कि वो अकेला ही सारी पांडवों की सेना का नाश कर सकता था। अगला हमारा शब्द है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है के सिवा, के बिना, या क्या होता है के बिना। तो ये भी वर्ब, ये वर्ब की फॉर्म थी और एक्सेप्ट क्या है, के बिना। एक्सेप्ट क्या है, के बिना। आगे अगला हमारा शब्द है ग्लिच। ग्लिच का मतलब क्या होता है, समस्या। G L I T C H, glitch. Glitch का मतलब होता है समस्या या कोई दिक्कत होना। तो जैसे अगर इसका वाक्य बनाएं, there was an glitch, there was a glitch in this work. इस काम में एक समस्या है, इस काम में एक समस्या है। G L I T C H, glitch. अगला हमारा शब्द है स्क्वैक्ड। क्या है, स्क्वैक्ड। स्वैक, स्क्वैक्ड होता है चिल्लाना। स्क्वैक्ड क्या होता है, चिल्लाना। और ये सिनोनिम है येल्ड का। किसका सिनोनिम है, येल्ड का। येल्ड का मतलब ही चिल्लाना होता है। एक ये श्रेक्ड है, ये भी क्या होता है, चिल्लाना है। तो ये इसका भी सिनोनिम येल्ड ही है। इनमें से आप किसी भी शब्द को यूज कर सकते हो अगर आपको लिखना हो कि वह जोर से चिल्लाया। एक इनका सिनोनिम क्राई भी होता है। क्राई का मतलब भी क्या होता है, जोर से चिल्लाना। तो स्क्वैक्ड है, येल्ड है, श्रीक्ड है, क्राई है, ये सारे के सारों का अर्थ क्या है, चिल्लाना। सबका अर्थ क्या है, चिल्लाना। और ये इनके सिनोनिम हैं। सिनोनिम्स क्या होते हैं, सिनोनिम्स वो वर्ड्स होते हैं जिनका अर्थ लगभग एक सा ही होता है, जिनका अर्थ एक सा ही होता है। तो जैसे जल है, तो जल का सिनोनिम क्या होता है, पानी है, नीर है। तो ये क्या है, ये सिनोनिम्स है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला देखिए, अगले हमारे वर्ड मीनिंग है addition. A double D I T I O N, addition. Addition का मतलब होता है जोड़। अगला हमारा शब्द है सब्ट्रैक्शन। ये क्या होता है, घटा। घटा का निशान क्या होता है, माइनस का निशान होता है। ये माइनस होती है। और एडिशन क्या होता है, जोड़ होता है। एडिशन क्या होता है, जोड़ होता है। फिर अगला है हमारा डिवीजन। डिवीजन क्या होती है, भाग होती है। ये भाग का निशान होता है ना, ये ग-, ये गणित के हैं, मैथ के हैं। अगला हमारा है मल्टीप्लेक्शन। मल्टीप्लेक्शन का मतलब क्या होता है, गुणा करना। मल्टीप्लेक्शन का क्या होता है, गुणा करना।
ऐसे लिखेंगे गुणा, ये ऊपर न लिखा हुआ है, न नहीं आएगा, ये गुणा का निशान होता है मल्टीप्लिकेशन। अगला है फ्रैक्शन। फ्रैक्शन क्या होता है? भिन्न होती है। फ्रैक्शन क्या होती है? भिन्न होती है। जैसे एक बटे दो है तो ये क्या है? फ्रैक्शन है। एक को हम अंश कहते हैं और दो को क्या कहते हैं? हर कहते हैं। अगला हमारा शब्द है, ये मैथ के थे पाँचों के पाँचों। अगला है हमारा मिस्ट्री। मिस्ट्री क्या होता है? रहस्य। M Y S T E R Y mystery. Mystery क्या होता है? रहस्य। तो इससे अगला हमारा है nag, N A G, nag. Nag क्या होता है? ये एक नाउन है। ये क्या है? संज्ञा शब्द है। तंग करने वाला। नैग क्या होता है? तंग करने वाला। जैसे अगर इसका अगर हम वाक्य बनाएंगे तो क्या बनेगा? नैग का little boy, little boy was a nag. छोटा बच्चा एक तंग करने वाला था। क्या करने वाला था? तंग करने वाला था, नैग था। चलिए अगला देखते हैं। अगला होता है drag, D R A G, drag. Drag क्या है? अनिच्छा से। ड्रैग क्या होता है? अनिच्छा से, अनमने मन से। Quietly, Q U I E T L Y, quietly. Quietly होता है चुपके से। क्वाइटली क्या होता है? चुपके से। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, क्यू के बाद में हमेशा यू आता है। क्यू कहते थे इसे, क्यू के बाद में हमेशा यू आता है। इंग्लिश के अंदर ये एक ऐसा वर्ड है जिसके बाद में हमेशा यू आएगा। जैसे अगर आपने क्विक लिखना है, कवीन लिखना है, तो देखिए हर बार क्यू के बाद में यू ही आता है। अगर क्यू के बाद में यू नहीं आएगा तो वो शब्द भी नहीं बनेगा। तो क्वाइटली क्या होता है? चुपके से। अगला है सिलीली। सिलीली क्या होता है? मक्कारी से, धूर्तता से। अब कई बच्चे जैसे कोई काम करते हैं और जानबूझ के उसको गलत करते हैं तो उसे कहते हैं सिलीली, ठीक है। और सिली का मतलब होता है मूर्ख। सिली का मतलब क्या होता है? मूर्ख। अगला शब्द है amazed, A M A G E D, amazed. ये भी क्या है? हैरान करना। अमेज्ड क्या होता है? हैरान करना। दूसरी फॉर्म है ये वर्ब की, अमेज पहली फॉर्म होती है। अगला है कोर्स। ये क्या है? कोर। कोर का मतलब क्या होता है? काम करना। कोर का मतलब क्या होता है? काम, सॉरी करना नहीं, काम, क्योंकि करने की तो डू होती है ना। कोर का मतलब क्या होता है? काम। अंतिम है हमारा र्यूड। रूड क्या होता है? रूखा। रूड क्या होता है? रूखा। Her behaviour, her behaviour Was very rude, उसका जो व्यवहार है वो बहुत रूखा है। क्या है? रूखा है। ठीक है, तो इसी के साथ आज की हमारी क्लास समाप्त होती है। आपका चैनल है GS BY ISHWAR SIR, इसको लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो भी बच्चा अंग्रेजी सीखना चाहता है, इंग्लिश के vocabulary सीखना चाहता है, इंग्लिश के रूल्स सीखना चाहता है, वो बच्चा इस चैनल को फॉलो करे, ताकि जैसे जैसे नई वीडियो आए आपको पता चल जाए। सब्सक्राइब करने से आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि नया वीडियो अपलोड हो गया है और उससे आप उसको देख के उससे अपना फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इसी के साथ आज की क्लास ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।